Welcome dear friends and students, आज हम देखेंगे इलेक्ट्रीशियन थ्योरी में आए हुए मुख्य Objective_question, जो इसके पहले एग्ज़ाम 2013, 2014, 2015, 2016 से लेकर 2019 तक के जितने भी एग्ज़ाम में थ्योरी के पेपर में जो आए हुए क्वेश्चन है उन क्वेश्चनों का संकलन है ये। और यहाँ पर जो क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जिंदा विद्युतीय आग को बुझाने के लिए निम्न में से कौन सा अग्निशामक यंत्र उपयुक्त है? ऑप्शन ए है हेलोन, ऑप्शन बी है जल, ऑप्शन सी है फोम, ऑप्शन डी है द्रवित रसायन। ये आईटीआई अगस्त 2014 वायरमैन ट्रेड में आया हुआ क्वेश्चन है ये। तो जिंदा विद्युतीय आग को बुझाने के लिए कौन सा अग्निशामक यंत्र यूज करेंगे? हेलोन। हेलोन टाइप का जो यह है उसे यूज करेंगे हम, हेलोन अग्निशामक यंत्र यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विद्युतीय उपकरण में लगी आग को बुझाने के लिए किस प्रकार के अग्निशामक का उपयोग करेंगे? तो ऑप्शन ए है फोम टाइप, ऑप्शन बी है हेलोन टाइप, ऑप्शन सी है जल से भरी हुई गैस कार्टिज टाइप, या ऑप्शन डी है संग्रहित दाब वाटर फील्ड टाइप। ये आईटीआई 2015 में 2015 में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में आया हुआ क्वेश्चन है। और विद्युतीय उपकरण से लगी आग को बुझाने के लिए जो अग्निशामक यंत्र का यूज करेंगे वो हेलोन टाइप अग्निशामक यंत्र होगा। इसका यूज करके हम विद्युत से लगी उपकरण में से आग को बुझा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आग बुझाने की भिन्न भिन्न विधियां हैं। स्मूथनिंग एक खालिस्तान विधि है, तो आग के ईंधन को हटाना, ऑप्शन बी है आग पर पानी डालना, या ऑप्शन सी है आग पर ऑक्सीजन की आपूर्ति को रोकना, या ऑप्शन डी है आग के तापमान को कम करना। तो यहाँ पर आग बुझाने की विभिन्न प्रकार की विधियां तो है, लेकिन इसमें स्मूथनिंग जो विधि है ये विधि कैसे यूज़ की जाती है? तो ये इस विधि में क्या होता है स्मूथनिंग विधि में, इसमें इसका ऑप्शन सी सही है, आग पर ऑक्सीजन की आपूर्ति को रोकना होता है। यदि किसी भी आग, जब कहीं पर भी आग लगी है और आप ऑक्सीजन के सप्लाई को रोक दें तो उससे विद्युत रोकी जाएगी, विद्युत के कारण जो आग लगी है वो आग बुझ जाएगी। तो इसका फर्स्ट जो है सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, आग पर ऑक्सीजन की आपूर्ति को रोकना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे स्टूडेंट, छाती या पेट में जख्म लगने से पुनः होश में लाने के लिए कृत्रिम श्वसन विधि का नाम बताइए। अब जैसे कि हम कृत्रिम श्वसन विधि जो यूज़ करते हैं, अब ये विधि कैसी विधि होती है? ऑप्शन ए है हॉल्गेन नेल्सन विधि, ऑप्शन बी है सैफर विधि, ऑप्शन सी है मुंह से मुंह विधि, या ऑप्शन डी है कार्डियक के रूप रुकने के कारण होश में लाने वाली विधि। तो यहाँ पर जो है छाती या पेट में जख्म लगने के कारण होश में लाने के लिए जो कृत्रिम श्वसन विधि है उसे कहते हैं मुंह से मुंह विधि। ठीक है, ये 2014 में 2014 में वायरमैन में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, केबल को छीलने के लिए चाकू के ब्लेड को रखने के लिए कौन सा चित्र सही कोण दर्शाता है? इसका ऑप्शन ए है 60 डिग्री से अधिक, मतलब 60 डिग्री से अधिक, ऑप्शन बी है 20 डिग्री से कम, और इसके इसके आगे देखेंगे हम, इसमें ऑप्शन सी है 40 डिग्री केबल सिरा से लेके, या ऑप्शन डी 45 डिग्री एवं 20 डिग्री के बीच में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 45 डिग्री एवं 20 डिग्री के बीच में। तो केबल को जो क्वेश्चन था हमारा, क्वेश्चन क्या था? केबल को छीलने के लिए चाकू के ब्लेड को रखने के लिए, तो चाकू के ब्लेड को रखने के लिए जो इसका एंगल होगा, ये एंगल कितना होगा? 45 एवं 20 डिग्री के बीच में होगा, मतलब कि 45 डिग्री और 20 डिग्री के बीच में होगा। तभी आप चाकू और केबल के बीच में 45 से 20 डिग्री के बीच का एंगल होगा तो ही आप केबल को अच्छे से छील पाएंगे। ये क्वेश्चन आया है 2014 में इलेक्ट्रीशियन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इलेक्ट्रीशियन द्वारा किस प्रकार का स्क्रू ड्राइवर इस्तेमाल होता है? Option A heavy duty screw driver, option B light duty screw driver, या ऑप्शन सी है star tip hand screw driver, या ऑप्शन डी है लचकदार स्क्रू ड्राइवर। ये आईटीआई 2014 में पूछा गया इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में। तो इसमें इलेक्ट्रीशियन द्वारा जो स्क्रू ड्राइवर यूज़ करना होता है या किया जाता है वो लाइट ड्यूटी स्क्रू ड्राइवर होता है, मतलब कि हेवी ज़्यादा नहीं होगा ताकि उसको आसानी से स्क्रू ड्राइवर को हम यूज़ कर सके। ज़्यादा हेवी होगा तो हाथ में मोच आ सकती है या जो कलाई है कलाई में ज़्यादा प्रेशर आएगा, इसलिए लाइट ड्यूटी स्क्रू ड्राइवर का हम यूज़ करते हैं, क्योंकि कोई भारी चीज़ हमको तो कसना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राउल टूल किसके बने होते हैं? ऑप्शन ए माइल्ड स्टील के, ऑप्शन बी है कार्बन स्टील के, ऑप्शन सी है स्टेनलेस स्टील के, या ऑप्शन डी है एल्युमिनियम के। ये आईटीआई 2014 वायरमैन में पूछा गया है। पहले वायरमैन ट्रेड हुआ करता था, लेकिन 2016 के बाद से, 2016 के बाद से वायरमैन ट्रेड बंद हो चुका है। इसको सबमर्ज कर दिए हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में। तो राउल टूल किसके बने होते हैं? ये कास्ट कार्बन स्टील के बने होते हैं। किसके? कार्बन लिखा हुआ है, ये कार्बन स्टील के बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी इंजीनियर के वाइस का आकार डैश से निर्धारित होता है। वाइस पढ़े होंगे आपने, बेंच वाइस, पाइप वाइस। तो इसका जो निर्धारित किया जाता है, ऑप्शन है गतिशील जबड़ों की लंबाई से, ऑप्शन बी है जबड़ों के अधिकतम खुलने से, ऑप्शन सी है वाइस की ऊंचाई से, या ऑप्शन डी है जबड़ों की चौड़ाई से। तो किसी इंजीनियर के वाइस का जो आकार होता है, जो इंजीनियरिंग में यूज़ किया जाता है, इस वाइस का आकार किससे निर्धारित करते हैं? जबड़ों की चौड़ाई से। तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा? सही होगा। ये 2014 वायरमैन आईटीआई के एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, छोटे स्थान व उच्च लीवरेज की जरूरत वाले स्थान में किस प्रकार के स्पैनर का उपयोग होता है? तो ऑप्शन ए है रिंग स्पैनर, ऑप्शन बी है बॉक्स स्पैनर, ऑप्शन सी है डबल सिरे वाले स्पैनर, या ऑप्शन डी है एडजस्टेबल स्पैनर। ये आईटीआई अगस्त 2014 की एग्जाम में पूछा गया वायरमैन में। और जो छोटे स्थान और उच्च लीवरेज की ज़रूरत वाले स्थान पर जो स्पैनर हम यूज़ करते हैं वो रिंग स्पैनर होता है। ये काफ़ी अच्छा भी होता है और इससे सुविधाजनक स्थिति पैदा होती है और सुविधा होता है कि उस स्पैनर से हम बोल्ट को बहुत अच्छे से खोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी हथौड़े का आकार उसके डैश से निर्धारित होता है। ऑप्शन ए पिन की लंबाई से, ऑप्शन बी फेस के व्यास से, ऑप्शन सी हथौड़े के भार से, या ऑप्शन डी हैंड की ऊंचाई से। तो इस ये आईटीआई 2014 फरवरी वायरमैन ट्रेड में पूछा गया है। वायरमैन और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड दोनों समान होते हैं, उसमें थोड़ा बहुत अंतर होता है बस। तो इसका सही आंसर क्या होगा? हथौड़े के भार से, ऑप्शन सी आएगा इसका सही, हथौड़े के भार से। तो हथौड़े का आकार और हथौड़े के भार से डिसाइड किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हथौड़े को पकड़ने का सही तरीका क्या होता है? ऑप्शन ए हैंडल के अंत में, ऑप्शन बी हैंडल के मध्य में, ऑप्शन सी हथौड़े के पास में, या ऑप्शन डी हैंडल के मध्य या अंत के बीच में। ये आईटीआई 2014 वायरमैन में पूछा गया है क्वेश्चन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? हैंडल के अंत में। कि हैंडल हैमर जो होता है, ये हैमर है आपका, और हैमर को पकड़ने का सही तरीका क्या है? इसके अंत में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चित्र में दर्शाए इलेक्ट्रीशियन हैंड टूल का नाम बताइए। ऑप्शन ए है कॉम्बिनेशन प्लायर, ऑप्शन बी है हैंड क्रिम्पिंग प्लायर, या ऑप्शन सी है साइड कटिंग प्लायर, या ऑप्शन डी है नोज प्लायर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा hand crimping plier, option B इसका सही है। ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है ये डायग्राम क्या है? हैंड क्रिम्पिंग प्लायर का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। किसी छोटे जाप को काटने, मरोड़ने, पकड़ने व कसने के लिए किस औजार का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है side cutting pliers, option B है फ्लैट नोज प्लायर्स, या ऑप्शन सी है कॉम्बिनेशन प्लायर्स, या ऑप्शन डी है राउंड नोज प्लायर्स। ये आईटीआई 2014 वायरमैन में पूछा गया है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? कॉम्बिनेशन प्लायर। किसी भी जॉब को काटने के लिए, मरोड़ने के लिए, पकड़ने के लिए या कसने के लिए हम कॉम्बिनेशन प्लायर का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी हैक्सा के दांत का आकार उसके पिच से सीधे संबंधित होता है, तो पिच का विवरण कैसे दिया जाता है? ऑप्शन ए हैक्सा ब्लेड की पूरी लंबाई के लिए, ऑप्शन बी है 100 एम एम की प्रति लंबाई के लिए, ऑप्शन सी है 25 एम एम की प्रति लंबाई के लिए, ऑप्शन डी है 10 एम एम की प्रति लंबाई के लिए। तो ये 2013 इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में पूछा हुआ क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर होगा 25 एम एम की प्रति लंबाई के लिए। क्या होगा राइट आंसर? 25 एम एम प्रति लंबाई के लिए। Option C is in right answer. Next question देखें। पॉइंट एक इंच पच्चीस एम एम वाले टेनन सा को धारदार बनाने के लिए आवश्यक त्रिकोणीय रेती का आकार क्या होगा? ऑप्शन ए पचहत्तर एम एम, ऑप्शन बी जो है वो हंड्रेड एम एम है, और ऑप्शन सी है एक सौ दस एम एम, या ऑप्शन डी है एक सौ पच्चीस एम एम। ये आईटीआई 2014 इलेक्ट्रीशियन में पूछा गया क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर होगा जो है पॉइंट एक इंच मतलब पच्चीस एम एम वाले जो टेनन सा है मतलब आरी, इस आरी की धारदार बनाने के लिए जो आवश्यक त्रिकोण जो रेती हम फाइल यूज करेंगे वो 25 एम एम का होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? 25 एम एम का होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। लकड़ी के किसी टुकड़े को रेती करने के लिए आप किस प्रकार की रेती का चुनाव करेंगे? ऑप्शन ए है रफ रेती, ऑप्शन बी है रास्प कट रेती, या ऑप्शन सी है बस्टर्ड रेती, या ऑप्शन डी है सिंगल कट रेती। मतलब रेती यानी होता है फाइल। क्या होता है? फाइल। अब यहाँ पर लकड़ी के किसी टुकड़े को रेती से रेती करने के लिए मतलब उस पर चलाने के लिए, उसको रगड़ने के लिए जो हम रेती का यूज़ करेंगे, जो फाइल का यूज़ करेंगे, वो कैसा होगा? रास्प कट फाइल होगा या रास्प कट रेती होगा। ये आईटीआई 2014 वायरमैन में पूछा गया क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एल्युमिनियम के एक टुकड़े से रेती बनाना है, किस प्रकार का रेती कट सबसे अधिक उपयुक्त होगा? अब एल्युमिनियम के टुकड़े से क्या बनाना है अपने को? फाइल बनाना है। क्या बनाना है? फाइल बनाना है। तो या तो रास्प फाइल यूज़ करेंगे, या डबल कट फाइल यूज़ करेंगे, या सिंगल कट फाइल यूज़ करेंगे, या वर्क कट फाइल यूज़ करेंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे हम? Option D work cut file को यूज़ करेंगे एल्युमिनियम के टुकड़े को रेती बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी नमूने की सतह से उच्च एवं निम्न धब्बों को रेती से समान करना है तो रेती की किस प्रकार विधि का आप इसका उपयोग करेंगे? तो ऑप्शन है समांतर रेती, ऑप्शन बी है अनुदैर्ध्य रेती, ऑप्शन सी है अनुप्रस्थ रेती, ऑप्शन डी है विकर्णीय रेती। तो आईटीआई 2014 वायरमैन में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। अब इसका राइट आंसर होगा विकर्ण रेती, मतलब कि कौन सा फाइल यूज करेंगे हम? डायगोनल फाइल यूज करेंगे, डायगोनल फाइल यूज करेंगे हम इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फाइल की लंबाई नापी जाती है। ऑप्शन ए है छोर टिप से कंधे मतलब शोल्डर तक, ऑप्शन बी है छोर से हील तक, या ऑप्शन सी है छोर से टैग तक, या ऑप्शन डी है हील से टैग तक। तो इसका राइट आंसर होगा छोर से हील तक, क्योंकि जो फाइल होती है उसकी लंबाई हम छोर से हील तक नापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आर्क वेल्डिंग करते समय आंखों की रक्षा करना चाहिए। ऑप्शन ए है डार्क ग्लास स्क्रीन से, ऑप्शन बी है डगलस ग्लास से, या ऑप्शन सी है मास्क से, या ऑप्शन डी है साफ ग्लास से। तो आर्क वेल्डिंग करते समय जो अपनी आंखों को प्रोटेक्शन हम कर देंगे तो वो प्रोटेक्शन किससे देंगे हम? डार्क ग्लास स्क्रीन से देंगे हम। तो इसका यूज़ करना है आपको जब भी वेल्डिंग करते हैं, नहीं तो आप आंखों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तेली सतह की सफाई होनी चाहिए। ऑप्शन ए रुई के अवशेष से, ऑप्शन बी पानी डालने से, या ऑप्शन ई लकड़ी के बुरादे से, या ऑप्शन डी है कार्बन डाइऑक्साइड या रेती के छिड़काव से। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? लकड़ी के बुरादे से। तेली सतह की सफाई किससे करेंगे हम फाइल में? तो लकड़ी के बुरादे से करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ओम का नियम किस विद्युत धारा पर लागू होता है? ऑप्शन ए एसी पर, ऑप्शन बी है डीसी पर, ऑप्शन सी है एसी और डीसी दोनों पर, या ऑप्शन डी है किसी पर नहीं। तो ध्यान रखिएगा ओम का जो नियम है, Ohm's law, V equal I into R जो होता है, यह एसी और डीसी दोनों पर लागू होता है। किस पर? एसी और डीसी पर, दोनों पर लागू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, विशिष्ट प्रतिरोध का प्रतीक चिन्ह है। Option A rho, option B mu, option C sigma और ऑप्शन डी अल्फा। तो विशिष्ट प्रतिरोध का चिन्ह क्या होता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा रो। विशिष्ट प्रतिरोध का रो एल अपान ए, ये फार्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से अच्छा चालक है। ऑप्शन ए लोहा, option B aluminium, option C carbon और ऑप्शन डी यूरेका। तो इसका सबसे अच्छा जो चालक होगा वो कौन सा होगा? लोहा या कार्बन या यूरेका या एल्युमिनियम। तो इसका राइट आंसर होगा एल्युमिनियम सबसे अच्छा होगा। इन चार ऑप्शन में से सबसे अच्छा कौन सा होगा? एल्युमिनियम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, घरों, भवनों, कार्यशाला आदि में वायरिंग की जाती है। ऑप्शन ए है सीरीज में, ऑप्शन बी है समांतर में, ऑप्शन सी है दोनों में, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो घरों की या भवनों की जो वायरिंग की जाती है तो भवनों की वायरिंग, घरों की वायरिंग समांतर में की जाती है, पैरेलल में की जाती है। कैसे करते हैं हम? पैरेलल में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से शक्ति ज्ञात करने का सूत्र क्या है? Option A P V equal I, P equal V, P equal V into I, या ऑप्शन बी है P equal V, V square upon R, या ऑप्शन सी है P equal I square R, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वायर वाउंड प्रतिरोध बनाने के लिए उपयुक्त धातु है। ऑप्शन ए है नाइक्रोम, ऑप्शन बी है निकिल, ऑप्शन सी है यूरेका, ऑप्शन डी है तांबा। तो हमें वायर वाउंड रेजिस्टेंस बनाना है तो उसके लिए यूज क्या करेंगे हम? यूरेका। ऑप्शन मैग्नीन भी होता तो भी सही होता, हम यूरेका और मैग्नीन का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस पदार्थ की डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ अच्छी होती है? तो ऑप्शन ए है चांदी, ऑप्शन बी है पीतल, ऑप्शन सी है फाइबर या ऑप्शन डी है पारा। तो फाइबर का डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ सबसे अच्छा होता है। इसका राइट आंसर क्या होगा? फाइबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, ये उनका पूरा पीडीएफ बनाकर मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। विशिष्ट चालकता की एसआई इकाई क्या है? Option A siemens metre, option B है साइमन पर मीटर, या ऑप्शन बी सी है साइमन ओम, या ऑप्शन डी है ओम पर मीटर स्क्वायर। तो ये विशिष्ट चालकता की जो इकाई होती है वो है साइमन पर मीटर, क्योंकि चालकता की इकाई क्या होती है? साइमन।
अब विशिष्ट चालकता की इकाई साइमन पर मीटर, इस टाइप से आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी चालक का प्रतिरोध 7.5 ओम है तो उसकी चालकता क्या होगी? तो इसकी कंडक्टिविटी निकाल सकते हैं हम, और कंडक्टिविटी मतलब चालकता G इक्वल क्या होता है वन अपान आर. तो आप मान रख सकते हैं चालक का प्रतिरोध कितना है 7.5, ठीक है। तो जब इसको कैलकुलेशन करेंगे आप, इसमें भाग देंगे तो 0.133 आंसर आ जाएगा ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बिजली की तारों में लगी आग किस श्रेणी की आग होती है? ऑप्शन ए है ए टाइप की, ऑप्शन बी है बी प्रकार की, ऑप्शन सी है डी प्रकार की, ऑप्शन डी है सी प्रकार की। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बिजली से की तारों से लगी आग किस श्रेणी में आते हैं? तो ये आते हैं टाइप डी में आते हैं। कौन से श्रेणी में आते हैं? डी में आते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विभवांतर का मात्रक क्या है? ऑप्शन ए है वोल्ट, ऑप्शन बी है वाट, ऑप्शन सी है एम्पियर, ऑप्शन डी है जूल। तो विभवांतर का मात्रक क्या होगा? वोल्ट होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? वोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, न्यूट्रॉन पर कितना चार्ज पाया जाता है? ऑप्शन ए है plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, option B है minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, या ऑप्शन सी है plus one point six into ten to the power minus eighteen coulomb, या ऑप्शन डी है आवेश। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए सही होगा। क्या होगा? Plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Next question देखेंगे, हीटर का हीटिंग एलिमेंट किस धातु से बनाया जाता है? ऑप्शन ए है मैग्नीन का, ऑप्शन बी है यूरेका का, ऑप्शन सी है नाइक्रोम का, या ऑप्शन डी है निकल का। तो हीटर का जो हीटिंग एलिमेंट होता है वो बना होता है नाइक्रोम का। तो नाइक्रोम में क्या होता है? Nickel plus chromium, nickel plus chromium, nickel plus chromium. Next question देखेंगे, एम्पियर मीटर किस क्रम में संयोजित किया जाता है? ऑप्शन ए है समांतर क्रम में, ऑप्शन बी है श्रेणी क्रम में, या ऑप्शन सी है फेज के श्रेणी में, या ऑप्शन डी है एक व दो दोनों में। तो ये जो एम्पियर मीटर किस सीक्वेंस में संयोजित होता है? एम्पियर मीटर मतलब कि अमीटर, और अमीटर को जोड़ा जाता है सीरीज में, ये सभी को पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
विद्युत घंटी का बजना विद्युत का कौन सा प्रभाव है? ऑप्शन ए है उष्मीय प्रभाव, ऑप्शन बी है चुंबकीय प्रभाव, ऑप्शन सी है रासायनिक प्रभाव या ऑप्शन डी है आयनीकरण। तो विद्युत घंटी का बजना जो है वो चुंबकीय प्रभाव से होता है। जैसे ही हम सप्लाई बटन को प्रेस करते हैं तो जो कॉइल होती है, जो सोलेनाइड पे लगी हुई कॉइल है, ये सोलेनाइड पे लगी हुई कॉइल में इसमें मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है और ये मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होने के कारण ये क्या करता है, आयरन पीस को अट्रैक्ट करता है। तो ये कौन सा प्रभाव हुआ? चुंबकीय प्रभाव, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एमसीबी का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए है miniature circuit breaker, option B है मिनी सर्किट ब्रेकर, या ऑप्शन सी है मेन करंट बोर्ड, या ऑप्शन डी है मिनिएचर सर्किट। तो इसका सही नाम होगा option A miniature circuit breaker, इसे एमसीबी फुल फॉर्म में कहा जाता है। ठीक है, ये ऑटोमेटिक ट्रिप हो जाता है और ये अभी जनरल पर्पस में सबसे ज़्यादा सर्किट को ट्रिप करने के लिए वर्तमान समय में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पीला नीला हरा का प्रतिरोधक मान क्या है? यदि कलर कोडिंग आपने पढ़ा होगा तो उसमें उसका फार्मूला है BB Roy Great Britain very good wife. तो इससे निकाल सकते हैं जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ, इस कलर कोडिंग से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा गया है पीला नीला हरा का प्रतिरोधक मान क्या है, तो उससे हम निकाल सकते हैं। एक मान, ये कोई रेजिस्टेंस है, इसमें एक पीला है, एक नीला है और एक हरा है, तो इस प्रतिरोध का मान कितना होगा? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इन चारों में से कोई नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर 4600 ओम लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा है 460 किलो ओम और यहाँ पर 46 किलो ओम लिखा है, यहाँ उपयुक्त में से कोई नहीं। तो हम निकाल के देख सकते हैं उसे। इलेक्ट्रॉन में प्रोटॉन कितना भारी है? तो इलेक्ट्रॉन से प्रोटॉन कितना भारी है? ऑप्शन ए है अठारह पैंतालीस गुना से कम, ऑप्शन बी है अठारह पैंतालीस गुना से अधिक, या ऑप्शन सी है अठारह छियालीस गुना या बराबर। तो इसका इलेक्ट्रॉन से प्रोटॉन का जो भार है वो अठारह पच-, अठारह चालीस है और लिखा हुआ है यहाँ पर अठारह पैंतालीस, एक्चुअल में कितना है अठारह चालीस और यहाँ पर अठारह पैंतालीस से कम लिखा है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अठारह पैंतालीस से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चांदी का गलनांक बिंदु कितना होता है? ऑप्शन ए है 1060 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी है 960 डिग्री सेल्सियस, या ऑप्शन सी है 360 डिग्री सेल्सियस, या ऑप्शन डी है 460 डिग्री सेल्सियस। तो चांदी का जो, उम, गलनांक होता है, मेल्टिंग पॉइंट होता है, वो होता है 960 डिग्री सेल्सियस। 960 डिग्री सेल्सियस में चांदी क्या हो जाता है, मेल्ट होके पिघल जाएगा और ये पानी बन जाएगा, लिक्विड बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी तार की लंबाई दो गुणी व उसका क्षेत्रफल दो गुणा कर दिया जाए, एल बी टू एल कर दिए और एरिया भी टू ए कर दिए, तो उसका प्रतिरोध क्या होगा? ऑप्शन ए दो गुना कम होगा, ऑप्शन बी चार गुना बढ़ेगा, ऑप्शन सी है दो गुना बढ़ेगा, ऑप्शन डी है कोई प्रभाव नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोई प्रभाव नहीं होगा, ऑप्शन डी इसका सही होगा। आशा करता हूं दोस्तों ये जितने भी हैं क्वेश्चन ये फर्स्ट ईयर के क्वेश्चन है और फर्स्ट ईयर की एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। तो मैं आशा करता हूं कि इस क्वेश्चन को आप पूरा पढ़िए, बार बार ये वीडियो देखिए ताकि ये क्वेश्चन याद हो जाए। ये 2014, 2013 से लेकर 2019 तक बार बार रिपीट हुए क्वेश्चन है और 101% मैं कहना चाहूँगा 2020 में भी ये क्वेश्चन रिपीट होंगे, इसलिए आप इसे बार बार रीड करिए, वीडियो को बार बार देखिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। थैंक यू दोस्तों।